तो हेलो गाइस, तो आज का टॉपिक है Buffered Isotonic Solution। तो गाइस ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो इसके बारे में देखते हैं। तो जो बफर सोल्यूशन है, ठीक है, जो हम बॉडी फ्लूइड के लिए तभी यूज कर सकते हैं अगर जो बॉडी फ्लूइड का जो कंसंट्रेशन है वो इक्वल हो जाए जो बफर सोल्यूशन की कंसंट्रेशन ऑफ ऑस्मोटिक प्रेशर के, ठीक है। जैसे ये देखो, तो हमने ये कोई लिया है जो हमको पता है जो ब्लड का, ठीक है, कंसंट्रेशन कितना होता है 0.9% weight by volume NaCl। Means क्या है, तो जो 9 ग्राम है, ठीक है, 9 ग्राम NaCl है वो डिजोल्व है 1000 ग्राम ऑफ वाटर में, ठीक है। जैसे हमने एक सोल्यूशन लिया है, सपोज मान लो हमारे पास एक सोल्यूशन है, ठीक है, इसमें क्या है जो कंसंट्रेशन है इसका, ठीक है, अगर 0.9 से, ठीक है, ये मतलब कम है, 0.9 से कम है, मीन्स क्या है वो अपना सोल्यूशन है Hypotonic है, Hypotonic. तो गाइस टोनिक मीन्स क्या होता है, कंसंट्रेशन, ठीक है। तो टोनिक मीन्स क्या होता है अपना कंसंट्रेशन। अगर जो ये सोल्यूशन है अगर 0.9 के इक्वल आ जाता है, ठीक है, तो अपना जो सोल्यूशन है कौन सा होगा, Isotonic होगा। आइसो, तो गाइस आइसो मीन्स क्या होता है, सेम होता है, और हाइपो मीन्स क्या होता है, कम, ठीक है, तो कम। और जब इस सोल्यूशन के ज़्यादा आ जाता है, ठीक है, मतलब जो अपना सोल्यूशन था अपना कंसंट्रेशन है 0.9 से अगर ज़्यादा आ जाता है तो जो अपना क्या होगा, अपना सोल्यूशन Hypertonic होगा, ठीक है। इस तो हमने हाई Hypotonic देख लिया, Isotonic देख लिया, Hypertonic. तो हाइपर मीन्स क्या होता है, ज़्यादा, और टोनिक मीन्स अपना क्या होगा, कंसंट्रेशन। आइसो मीन्स अपना इक्वल हो गया, ठीक है, बराबर, और टोनिक मीन्स कंसंट्रेशन, और हाइपो मीन्स कम, और टोनिक मीन्स कंसंट्रेशन। तो हमने देख लिया, तो ये हमने देख लिया था इसमें टाइप्स है तीनों। तो हम बात करते हैं इसके मेथड ऑफ determination. तो हम कैसे डिटरमाइन करेंगे isotonicity को, ठीक है। तो हमारे पास पहला मेथड है Cryoscopic मेथड, और जिसे हम Colligative मेथड ही बोलते हैं। तो सेकंड मेथड है हमारे पास Hemolytic मेथड, ठीक है। तो हम पहले मेथड को देखते हैं। तो Colligative मेथड इसे बोलते हैं क्योंकि हमने इसमें Colligative प्रॉपर्टी को यूज किया गया है, ठीक है। जैसे अपने हो गए फ्रीजिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट और वेपर प्रेशर और टेम्परेचर डिफरेंस को, ठीक है। जैसे हमने क्या किया, हमने स्टैंडर्ड सोल्यूशन लिया है, ठीक है, हमने दो सोल्यूशन लिया है, एक हमारे पास स्टैंडर्ड सोल्यूशन है, तो यहाँ पे हमारे पास क्या है, स्टैंडर्ड Isotonic Solution है, ठीक है, हमें इसको पता है और आपस में हमें इन दोनों को कंपेयर कर लेंगे, ठीक है। कंपेयर कैसे करेंगे, अगर इसका फ्रीजिंग पॉइंट है और इसका बॉइलिंग पॉइंट और इसका वेपर प्रेशर तीनों को देखेंगे, अगर इसकी जो प्रॉपर्टी है इसके इक्वल आ जाती है तो मीन्स क्या है, तो ये देखो जैसे इस जो इसकी प्रॉपर्टी इसके इक्वल आ जाती है तो अपना क्या है, सोल्यूशन Isotonic है, ठीक है। अगर इसकी प्रॉपर्टी और इसकी प्रॉपर्टी मीन्स क्या है, जो इसकी प्रॉपर्टी है कम आती है, जो अपना सैंपल है, ठीक है, जो टेस्ट के लिए हमने लिया था इसका कम आ गया, ठीक है, मीन्स क्या है, जो ये सोल्यूशन है Hypotonic है, और जो इस सोल्यूशन की जो अपना स्टैंडर्ड सोल्यूशन था इसके सोल्यूशन के मोर आ गया, ज़्यादा आ गया, तो जो अपनी जो कंसंट्रेशन में पता करना है, ठीक है। तो कंसंट्रेशन इसका हाई आ गया तो अपना क्या होगा, Hypertonic होगा। तो मीन्स क्या है, जो स्टैंडर्ड सोल्यूशन है, ठीक है, अपना ये वाला, ठीक है, स्टैंडर्ड सोल्यूशन Isotonic solution है, ठीक है, जो इस जो अपना सैंपल हमने लिया है, ठीक है, इसका कंसंट्रेशन के इसके बराबर आ गया तो अपना Isotonic होगा, और इसका कंसंट्रेशन इससे ज़्यादा आ गया, ठीक है, तो Hypertonic होगा, इससे कम आ गया तो Hypotonic होगा, ठीक है, हमने देख लिया। तो सेकंड मेथड हमारे पास है Hemolytic मेथड। देन इसमें क्या करना होता है, तो ये देखो, तो देन हमने इसमें लिया है, तो हमने पास एक सोल्यूशन लिया है, ठीक है, सोल्यूशन में हमने एक आरबीसी सेल ले लिया, ठीक है। देन ये तीन तीन तरह से एक्ट करेगा, ठीक है। देन जो हमको पता है, जो आरबीसी का जो कंसंट्रेशन होता है हमको पता है 0.9% NaCl होता है, ठीक है, वेट बाय NaCl होता है। देन हमने तो देन इसमें क्या किया, ये तीन तरह से एक्ट करेगा, ठीक है। जो जो एक्ट करता है वो इसके ऊपर डिपेंड करता है, जो क्या होता है उस मैसी के ऊपर, जो सोलवेंट पार्टिकल्स होगा मूव करेगा लो कंसंट्रेशन से हाई कंसंट्रेशन की तरफ, ठीक है। मीन्स क्या है, जैसे देखो अपने पहले में क्या हो रहा है, तो जो कंसंट्रेशन ये वाला है, ठीक है, अपना ये वाटर है सपोज मान लो, और ये हमारे पास आरबीसी है, ठीक है, आरबीसी का सेल है, ठीक है। तो इसमें क्या है, जो कंसंट्रेशन ऑफ सोल्यूशन का है हाई है, ठीक है, किसके कंपेयर, इसके कंपेयर, ठीक है। देन क्या होगा, जो कंसंट्रेशन सोल्यूशन का हाई होगा as compare to concentration of RBC cell, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, जो अपना सेल होगा, ठीक है, जैसे आरबीसी जो सेल है उस गुड़ को ऐसे हो जाएगा, ठीक है, श्रिंक हो जाएगा मीन्स, ठीक है। तो पहले में क्या हो जाएगा, Hypertonic हो जाएगा। तो जो अपना जो आरबीसी सेल है क्या है अपना Hypertonic कंसंट्रेशन सोल्यूशन है, ठीक है। और सेकंड में क्या हो रहा है, जैसे देखो Isotonic है, मीन्स क्या है, इसमें तो कोई चेंजेस नहीं आई, मीन्स क्या है, जो कंसंट्रेशन ऑफ सोल्यूशन का और जो कंसंट्रेशन ऑफ जो आरबीसी सेल का, इसमें क्या इक्वल है। और जो थर्ड में थर्ड में क्या हो रहा है, जैसे देखो जो कंसंट्रेशन सोल्यूशन है ये मूव कर रहे हैं, ठीक है। जो कंसंट्रेशन सोल्यूशन किसका है, ये हाई मतलब लो कंसंट्रेशन है, और इसका क्या है, हाई कंसंट्रेशन है। तो जो अपना लो वाला है ये हाई की तरफ मूव करेगा, ठीक है। हमने यहाँ पर देखा था ना, जो लो कंसंट्रेशन वाला है हाई की तरफ मूव कर रहा है। तो मीन्स क्या है, जैसे देखो तो जो वाटर मोलिक्यूल्स है, ठीक है, ये आरबीसी सेल है, इसकी तरफ अंदर मूव कर रहे हैं, अंदर मूव करके इसको फुला देंगे, ठीक है, ऐसे फूल जाएगा, ठीक है। तो ऐसे फूल जाएगा, तो मीन्स क्या होगा, जो ये अपना कौन सा हो जाएगा, Hypertonic हो जाएगा। मीन्स हमने ये पता किया कि जो Isotonic होंगे, Isotonic बफर सोल्यूशन होंगे, तो ये जो अपने ये वाले हो गए, ठीक है, Isotonic हो गए, ये हम इंटरनल और एक्सटर्नल जो बॉडी फ्लूइड्स के प्रिपरेशन के लिए हम इसको यूज कर सकते हैं।